नमस्कार प्यारे साथियों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है current affair booster season 3 session number 2 में। कैसे हैं आप? I hope you are doing absolutely fine, all set. Session 1 को आपका बहुत प्यार मिला, बहुत बहुत धन्यवाद। शुरू करते हैं आज का काम। सबसे पहले बात करेंगे दुनिया भर में coronavirus का जो झंझट चल रहा है। याद कीजिए दोस्तों, the month of December 2019 and January 2020, तब किसी ने सपने में भी नहीं सोचा था that by the time July would arrive, situation would completely turn the world economy topsy turvy, लेकिन वो हो चुका है। तो अब आलम यह है कि भैया एक करोड़ सोलह लाख केसेस हैं, पांच लाख सैंतीस हजार मौतें हैं और रिकवरी रेट भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। बड़ी बात यह है 90% of the people suffering from coronavirus infections, COVID-19, will ultimately recover and go home. Extreme cases limited ही होंगे। हमेशा खुद को ये याद दिलाते रहें और खुद को सुरक्षित भी रखें। इंपॉर्टेंट बात, <clears throat> जो लेटेस्ट अपडेट्स हैं अमेरिका में, क्योंकि सिचुएशन पूरी तरह से it has spiralled out of control, President Trump को अब ये दिख रहा है कि 100 दिन के बाद उनके भाग्य का फैसला होना है चुनावों में। अब वो डेस्परेशन में कुछ ऐसे निर्णय ले रहे हैं जो बड़े घातक होंगे। भारतीयों पे जो निर्णय लिया, 10 मिनट के बाद हम उस पर आएंगे। फिलहाल वो कह रहे हैं कि भाई सारे स्कूल कॉलेजेस खोल दिए जाएं। स्कूलों के लिए तो वो बोल ही रहे हैं, but the teachers are scared. उनका कहना है कि जहां जहां रिसर्जेंस हुआ है वहां बहुत दिक्कत होगी, specially because a lot of people are resistant to wearing mask. तो अब दिक्कत है वहां पर। Russian doctors don't trust the official infection figures at all. अब भैया रूस में थोड़ा सावधानी के साथ बात करना, पुतिन जी आ गए हैं अगले 16 साल के लिए, ज्यादा बोला तो कहीं टेररिस्ट का तमगा लगा के जेल में न डाल दें तुमको। तो रूस के डॉक्टर ये कह रहे हैं कि भैया जो ऑफिशियल फिगर्स हमें दिए जा रहे हैं यहाँ के, इन फिगर्स को तो हम मानते ही नहीं। एटलीस्ट आधे डॉक्टर्स ऐसे कह रहे हैं कि बहुत मैसिव स्केल पर अंडर रिपोर्टिंग चल रही है and this is not good. होता क्या है दोस्तों, whenever official figures are under reported, the official policies end up becoming wrong. इसीलिए पुराने जो कम्युनिस्ट शासन हुआ करते थे, माओ जेडोंग का हो, जिसमें ग्रेट लीप फॉरवर्ड की बात हुई, एग्रीकल्चरल कम्यून्स की बात थी, फिफ्टी सिक्सटीज की बात कर रहा हूं, नाइनटीन फिफ्टी सिक्सटीज की, या यूएसएसआर के समय यूक्रेन का पूरा जो एक अकाल पड़ा था, होलोदोमोर जिसको कहते हैं, one of the key reasons was lies. और इतना झूठ, इतना झूठ कि जो टॉप पे थे उनको कभी सच्चाई पता ही नहीं चली थी। So that becomes a huge problem for right policy making. Iran is suffering a resurgence of COVID deaths, which is a very surprising situation. आप याद करेंगे मार्च अप्रैल में ईरान की हालत भयंकर खराब थी, जब भारत में एक्चुअली गति पकड़ी नहीं थी कोविड ने।
अब ईरान फिर से फोकस में आ गया है। बीजिंग में दावा है कोई नए केसेस नहीं है और सिंगापुर कह रहा है कि कोई सेकेंड वेव नहीं आ रही है। So overall situation of the world economy is such कि डब्ल्यूटीओ बोल रहा है वर्ल्ड ग्लोबल ट्रेड जो है कॉन्ट्रैक्ट होगा, ग्लोबल जीडीपी उसके साथ पेस में चलता है, ग्लोबल ट्रेड और जीडीपी पैरेलल ट्रैक पे चलते हैं and both are actually very good reinforcing parameters, reinforcing indicators of each other. तो 10, 15, 20% का श्रिंकेज तो मान के चलिए। भारत पर कितना असर आएगा समय के साथ पता चलेगा। आज का पहला सवाल नोट कर लें, वॉलंटियर्स कंपाइल भी करें। What would be the potential fallout of American schools reopening when many Americans do not wish to wear masks? बहुत इंटरेस्टिंग खबर है, हमने सोचा आपके साथ जरूर शेयर किया जाए। भारत की फर्टिलिटी रिपोर्ट। प्यारे दोस्तों, आबादी को लेकर काफी चर्चाएं होती रहती हैं। भारत सरकार के आधिकारिक आंकड़े लेटेस्ट आ चुके हैं 2018 के, तो 2020 के तो इससे भी बेहतर होंगे, ध्यान रखिएगा। 2018 फिगर्स ये बता रहे हैं entire western India and southern India replacement fertility level पर आ चुका है। बहुत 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 बधाई हो। Total fertility rate of women in western and southern India is 2.1 और much lower than 2.1। Replacement fertility rate RFR का मतलब होता है प्रतिस्थापन प्रजनन दर। कोई महिला अपने टोटल प्रजनन की आयु में अगर 2.1 बच्चे पैदा करती है औसतन, तो समाज स्थिर हो जाता है, ना बढ़ता है ना घटता है, इसलिए उसको रिप्लेसमेंट फर्टिलिटी रेट कहते हैं। उसका पूरा गणित है। तो भारत के कम से कम 14 स्टेट्स आज ऐसे हैं जिनका फर्टिलिटी रेट 2.1 या 2, 1.9, 1.8, 1.6, 1.5 तक गिर चुका है। इनकी आबादी कॉन्ट्रैक्ट हो रही है। कुछ राज्यों में अभी ये 2.1 से ज्यादा है, तो आने वाले कुछ समय में ये घट के 2.1 हो जाएगा। बात समझ में आई आपको? सेंट्रल और नॉर्दर्न इंडिया में ज्यादा है, बिहार में स्थिति सबसे खराब है। बिहार का 2018 का फर्टिलिटी रेट आया है 3.2, जिसे गिरा के 2.1 पर अगले 5, 7, 8, 10 सालों में लाना होगा। थोड़ा जूम इन करके इसको देखेंगे, अच्छे से इसको देखिए, अच्छे से इसको समझिए। So basically what is happening now, Bharat का मतलब पूरे भारत का एवरेज फर्टिलिटी रेट ये बता रहे हैं 2.2 हो चुका है 2018, मतलब 2020 में 2.1 हो ही चुका है। So that means as a total population we have already reach replacement fertility. तो सर फिर आबादी क्यों बढ़ रही है? मोमेंटम, जो पहले से मोमेंटम बना हुआ है, एंड रिड्यूसिंग डेथ रेट, लोग मर ही नहीं रहे, पीपल आर लिविंग 70, 71, 72। तो 2050 तक जाके ये सारे इफेक्ट्स कैंसिल आउट होंगे and the population will drop drastically. अभी हमारी चुनौती दूसरी है, डेमोग्राफिक डिविडेंड मेंटेन करना। I hope आप इसको अच्छे से पढ़ेंगे, समझेंगे। मेरे दो सवाल नोट कर लीजिए। Explain the dynamics of replacement fertility rate, और आज का तीसरा सवाल नोट करें, When will India's population start reducing? बहुत इंटरेस्टिंग पॉलिसी मेकिंग का टॉपिक है, जटिल टॉपिक है, तकनीकी है, इसलिए लोग बड़े कंफ्यूज रहते हैं। आप मत रहिएगा। और आपकी जानकारी के लिए बता दूं, 0 से 14 ईयर एज ग्रुप के बच्चे भारत में लगातार घटते चले जा रहे हैं, which is a proof that the fertility rates are actually going down. प्यारे दोस्तों, अमेरिका में डोनाल्ड Trump ने अजीबो गरीब डिसीजन लेते हुए अपनी अल्ट्रा राइट विंग कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक अल्ट्रा नेशनलिस्ट मैसेज देने के लिए खुद भारत पे और चाइना पे भी बहुत गहरी चोट कर दी है। डोनाल्ड Trump कहते हैं, if you are studying in any college which has gone online, even Harvard has gone online. Harvard वही हार्डवर्क वाला, हार्वर्ड हैज गॉन ऑनलाइन। जुलाई से दिसंबर हार्वर्ड पूरी तरह ऑनलाइन हो चुका है। डोनाल्ड Trump का कहना है बोरिया बिस्तर बांधो और घर निकल लो अपने, क्योंकि ऑनलाइन तो तुम घर से भी पढ़ सकते हो ना, यहां क्यों वीजा दिया हमने तुमको। This is inhuman, brutal, torturous and cruel. ये बहुत खतरनाक है। लोग हार्वर्ड जाते हैं अपनी जिंदगी भर की पूंजी को दांव पे लगाकर, and in one fell swoop you are saying that get out. Harvard ने डोनाल्ड Trump गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन पर केस कर दिया है कि ये कैसे आप कर सकते हो हमारे हजारों स्टूडेंट्स के साथ। US Immigration and Customs Enforcement has been given the task of throwing out students, cancelling their visas for those who have turned offline. फिर बाद में इतना दबाव आया और ये कोर्ट केसेस कर दिया हार्वर्ड वगैरह ने। अब वो कह रहे हैं कि even if you have a hybrid model, थोड़ा बहुत क्लास थोड़ा बहुत ऑनलाइन, तो भी हम आपको नहीं जाने को बोलेंगे। बट आप ये देखिए कि एक इलेक्शन ईयर में the kind of things the Trump administration is resorting to, अब भारत अमेरिका के रिश्तों में तो कोई रहा ही नहीं, एच वन बी आपने उड़ा दिया, बच्चों को बोल रहे हो कि घर वापस जाओ। I think this needs a lot of rectification, at least in the next term of whosoever becomes the president, whether it is Trump or someone else. क्योंकि इस तरह से अगर होगा तो आप जानते हैं सबसे ज्यादा नुकसान किसको होगा? अमेरिकन यूनिवर्सिटीज को। लोग अप्लाई करना ही छोड़ देंगे, ऑलरेडी लोग कनाडा की तरफ जा रहे हैं। Things will become dire for America. और अमेरिका अगर अपनी पोजीशन को टेकन फॉर ग्रांटेड लेके चल रहा है, इतिहास भरा पड़ा है ऐसे शहंशाहों से जो खत्म हो गए, नाम भी नहीं लेने वाला बचा कोई। मेरा अगला सवाल नोट करें दोस्तों, what was the latest controversial decision by the American administration about outstation students, foreign students? Deepanshu Kumar Patna से हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बड़ा प्यार से आपने पूरा पूरा स्टेटमेंट लिखा है और बोलते हैं आपकी क्लासेस बोले तो झकास। क्या बात है भैया, अनिल कपूर से बहुत ही आप ज्यादा प्रेरित लग रहे हो हमें। गॉड ब्लेस यू बेटा, खूब पढ़ते चलिए, आपको हमारा स्पेशल आशीर्वाद, जीवन में आप जरूर सफल होंगे।
अब आते हैं इंडियन इकोनॉमी पर। हमारे जीडीपी को कैलकुलेट करने का क्या फॉर्मूला होता है बेटा? C plus G plus I plus X minus M. C यानी कंजम्पशन, जी यानी गवर्नमेंट कंजम्पशन, आई यानी इन्वेस्टमेंट। तो अब खबर आती है इन्वेस्टमेंट की, ध्यान से देखिए। वित्त मंत्री ने केंद्रीय सरकारी कंपनियां, सेंट्रल पीएसयूज या पीएसईज को क्या कहा? अपनी कैपिटल एक्सपेंडिचर साइकिल को रोको मत, क्योंकि हमारे जीडीपी का जो फॉर्मूला है C plus G plus I plus X minus M, private consumption में भयानक स्थिरता यानी कॉन्ट्रैक्शन दिख रहा है, संकुचन दिख रहा है। गवर्नमेंट कंजम्पशन भी बहुत तेजी से बढ़ नहीं रहा है। एक्सपोर्ट इंपोर्ट की हालत उसको भी सेपरेट ही रख दो, हालांकि हमको एक ट्रेड सरप्लस आया है थोड़ा सा because our imports have collapsed. तो अब रास्ता बचता है इन्वेस्टमेंट का। Within investment the biggest problem is private sector is not investing, जबकि डेढ़ लाख करोड़ का टैक्स छूट लेके बैठे हुए हैं, तो सरकार को करवाना चाहिए उनसे, या तो वो टैक्स छूट कैंसिल कर दो। अरे बाप रे, ये मैंने क्या बोल दिया। प्यारे दोस्तों, भारत सरकार ये चाहती है कि सरकारी कंपनियां अपना निवेश न रोकें। एक नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन अलग से 103 लाख करोड़ की बना रखी है पांच साल के लिए। तो बेसिकली जीडीपी में मदद देने के लिए central companies must keep up with their capex. कम से कम इतना हिस्सा जीडीपी का चलता रहेगा। आज की तारीख में नॉर्मली सरकारी कंपनियां is to states is to centre का जो पब्लिक एक्सपेंडिचर रेशियो होता है दोस्तों, वो रेशियो कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात कर रहा हूं, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की नहीं, पांच, साढ़े पांच, साढ़े तीन होता है। तो हर पांच रुपए जो सरकारी कंपनियां खर्च करती हैं प्यारे दोस्तों, केंद्रीय, हाँ स्टेट की नहीं, उस पर स्टेट्स की तरफ से साढ़े पांच का खर्चा हो रहा है और उसकी उस पर सेंटर की तरफ से साढ़े तीन का। और यह है कैपिटल एक्सपेंडिचर, जिससे आगे की आस्तियां बनती है, जिससे आने वाले समय का जीडीपी बनता है। So this is a very very important news. सरकार को समझ में आ गया है कि अभी से धक्का लगाना पड़ेगा, नहीं तो कॉन्ट्रैक्शन कहीं बहुत ज्यादा न हो जाए। हमारा अगला सवाल नोट करें, what is the formula और the equation to measure GDP of India? जो हमने अभी आपको बताया था वो आपको समझाना है। Next question, why is the government insisting that the central public sector undertaking must meet their capital expenditure targets? बता दीजिए दोस्तों जल्दी से और कंपाइल कीजिए क्वेश्चंस को। आप सभी का हार्दिक स्वागत है हमारी मेंबरशिप्स में दोस्तों। This is your support which we need on a constant basis. जो वीडियो आप देख रहे हैं नीचे एक ज्वाइन का बटन है, दो लेवल मेंबरशिप के उपलब्ध हैं, थर्टी थर्टी डेज की मेंबरशिप होती हैं, लेवल वन एंड लेवल टू बहुत अच्छी हैं दोनों, आप एक साथ कोई भी ले सकते हैं। लेवल टू लेंगे तो वन ऑटोमेटिकली मिलती है। Hundreds of students are studying with us, go ahead and enroll, हमें बहुत खुशी होगी। और भैया दस जुलाई आ गई है, पीटी का हैप्पी बर्थडे, और ये ट्वेंटी सेवेंथ हमारी एनिवर्सरी होगी। तो we hope to have your love and support in the form of each one of you taking up a membership with us. Thank you for your love and support. दिक्कत हो तो टेक्निकली यहां हमने एक्सप्लेन किया हुआ है, हमें मेल भेज सकते हैं आप मोबाइल नंबर के साथ P T H Q at P T education पे, टीम आपसे तुरंत संपर्क करके मदद करेगी। उम्मीद करते हैं आप तुरंत हमारे साथ एनरोल करेंगे। तो जातिवाद का दंश जहां भारत में तो है ही, अब भैया ये जातिवाद का जो दंश है ये अमेरिका में भी आ गया, कर लो बात। तो अमेरिका की बहुत बड़ी कंपनी है सिस्को, आप बहुत अच्छे से जानते ही हैं। सिस्को कंपनी के दो इंडियन मैनेजर्स पर यह आरोप है कि उन्होंने वहां के अपने एक जूनियर के साथ, सिस्को सिस्टम्स के साथ कैलिफोर्निया में जातिवादी व्यवहार करके डिस्क्रिमिनेशन किया। तो ये तो बहुत ही शॉकिंग न्यूज है। अमेरिका में पिछले 20 से 30 सालों में जितने भी ऐसे एंटी कास्ट डिस्क्रिमिनेशन ग्रुप्स हैं, दलित ग्रुप्स हैं, अम्बेडकराइट ग्रुप्स हैं, उन्होंने कोशिश की है कि caste discrimination even in the American Indian society, Hindu society is a fact, ऐसा उनका आरोप है। सरकार इसको हमेशा से खारिज करती रही और वो ग्रुप्स हमेशा उसको अमेरिकन डिस्कशन के मेन स्ट्रीम में लाने का प्रयास करते रहे। अभी तक वो इतना सफल हुए नहीं थे, अब ये केस हो गया। देखिए, in the law, American law की बात हो रही है, डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव race, colour, religion, sex, national origin के आधार पर ही रिकॉग्नाइज होता है। आपकी नस्ल, आपकी चमड़ी का रंग, आपका धर्म, आप महिला हैं, पुरुष हैं, थर्ड जेंडर हैं, या आप किसी देश से हैं, इसके आधार पर भेदभाव यह कानून में लिखा है, तो उस पर आप पे आपको न्याय मिल सकता है। कास्ट यानी कि जाति, ये तो वहां रिकॉग्नाइज्ड ही नहीं है, तो ये अब रिकॉग्नाइज हो गई है क्योंकि ये पहला केस अमेरिका में आज हुआ है, California Department of Fair Employment and Housing, कि जिसमें एक व्यक्ति ने शिकायत की है कि मेरे साथ जातिवादी भेदभाव हुआ। तो ये काफी बड़ी खबर है। याद रखिएगा, अमेरिका में सिविल राइट मूवमेंट जो ब्लैक्स ने चलाया था फिफ्टीज और सिक्सटीज में, मार्टिन लूथर किंग जूनियर उसके नेता थे, हंड्रेड परसेंट गांधीवादी सिद्धांतों पे चला था। And Mahatma Gandhi has a big currency in America, he is a very very well known figure, क्योंकि मार्टिन लूथर किंग गांधीवादी थे। आज उसी कंटेक्स्ट में यह चीज आने वाले समय के लिए बहुत बड़े सिग्नल का एक संकेतक है। तो देखेंगे ये कैसे इवॉल्व होता है। अब जो समाज की सच्चाइयां हैं वो सच्चाइयां, हो सकता है इस केस में कुछ ना हो, हो सकता है बहुत कुछ हो, जो भी होगा अब तो सबके सामने ही होगा। हमारा अगला सवाल नोट करें प्यारे दोस्तों, explain the importance of Gandhi in American civil rights movement. तो दोस्तों कॉर्पोरेट इंडिया थोड़ी सी परेशान है। क्यों परेशान है भैया? अभी तो एक लाख चालीस हजार करोड़ का तुमको टैक्स कर दिया था यार गुरु, और उसके बाद भी तुमने जो है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट साइकिल तो चालू <laughs> नहीं की, लेकिन कंप्लायंस बर्डन बहुत ज्यादा है। कंप्लायंस का मतलब होता है अलग अलग कानूनों, अलग अलग स्टैट्यूट्स में, अलग अलग नियमों में आपको जो फॉर्म्स भरने पड़ते हैं, डेटा देना पड़ता है, ये वो ये वो। तो World Bank doing business ranking में भारत ने बहुत अच्छा किया है, बट अगर आप इंडियाज कंप्लायंस यूनिवर्स देखते हैं, कंप्लायंस का मतलब होता है सरकारी कायदे कानूनों का पालन, तो ये फॉर्मल सेक्टर के लिए होता है, इनफॉर्मल सेक्टर इससे बचा रहता है। There are around 69,233 compliances in all, central के हैं पच्चीस हजार।
कानून है 1536 और फाइलिंग्स जो करनी पड़ती हैं वो है 6618 पूरे भारत में। अब जैसे महाराष्ट्र में 67 कानून लागू हैं और 215 फाइलिंग्स लगती हैं, समझ में आया आपको? और कंप्लायंसेस हैं महाराष्ट्र में 3657, तो ये मैक्सिमम दिख रहा है। और ये इंडस्ट्रियलाइज स्टेट्स हैं, जितने इंडस्ट्रियलाइज स्टेट्स हैं, गुजरात हुआ, तमिलनाडु हुआ, महाराष्ट्र हुआ, यहाँ थोड़ा ज्यादा ही है। तो बेसिकली भारत की कंपनियां ये कह रही हैं that we need a far simpler administration. Basically वो सरकार को याद दिला रही हैं मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस। प्यारे दोस्तों, हमारा अगला सवाल नोट करें, explain the catch phrase minimum government maximum governance. Ashish Sharma Pune से जुड़े हुए हैं। आशीष जी एक झील के किनारे बैठे हैं, बहुत अच्छा मौसम है, चश्मा भी बहुत शानदार पहना हुआ है, जूते भी बड़े अच्छे दिखाई दे रहे हैं और बोलते हैं कि मैं तो एक वर्किंग प्रोफेशनल हूं और ज्ञान के भंडार के लिए यहां आता हूं, बहुत मजा आता है, बहुत कुछ सीखा है। और आपने ये कहा कि भैया लंबे समय तक ये यात्रा चलती रहे। Thank you Ashish for your love and support, यही हमारी ताकत है बेटा, पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। और भैया मेंबरशिप ले लिए कि नहीं, नहीं तो अभी के अभी लो, that is our strength. Thank you so much, God bless us all. तो अब ग्रोथ की बात कर लें, वर्ल्ड की ग्रोथ हो, इंडिया की ग्रोथ हो, किस प्रकार वी शेप रिकवरी है या नहीं है, इस पे बात करेंगे। अब जो ग्राफ निकलकर सामने आ रहा है दोस्तों, ये फाइनेंशियल एक्सप्रेस ने बताया है कि कहीं ना कहीं जून में अनलॉक होने के बाद एकदम से पेंटअप डिमांड खुल के बाहर आ गई। As the lockdown were lifted, things started looking up, जैसा कि आप ग्राफ में देख रहे हैं, अलग-अलग grocery and pharmacy, work places, लेकिन फिर जैसे दुनिया भर में इंफेक्शन के मामले सामने एक एक करके आने लगे, ऑटोमेटिकली मोबिलिटी वॉज कर्टेल्ड। बहुत तेजी से लोगों ने खुद के कदम जुलाई आते आते रोक लिए। बात समझ में आया? Google index, Apple index, CMI का डेटा, नोमुरा इंडेक्स, ये अलग-अलग सूचकांक बनाए हुए हैं एक्टिविटी मेजर करने के लिए। तो हुआ ये कि पहले सब कुछ ठंडा हुआ अप्रैल मई में, फिर जून आते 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 खुला और जुलाई आते आते स्टेबल हो गया। अब लोग बहुत डरे हुए हैं कि भैया इन्फेक्शन तो फैलते ही जा रहा है, एक्सेप्ट बीइंग सेफ, मतलब खुद आप सेफ खुद को रखें, उसके अलावा आप कर भी क्या सकते हैं। तो the V and Covid basically आप जानते हैं दुनिया में अब बातें क्या हो रही है, alphabet soup, recovery will be V और यू और डब्ल्यू और एक्सटेंडेड you. ये हमारा अगला सवाल है। What is your personal assessment of the nature of recovery the world economy will now see? Will it be a V और यू और डब्ल्यू और एन एक्सटेंडेड you? तो दुनिया भर में अमेरिका, यूरोप, चाइना और इंडिया के लिए एनालिसिस दिया हुआ है कि क्या वी शेप होगा। तो कई जगह जैसे अमेरिका में भाई अचानक से बहुत सारे जॉब्स ऐड हो गए, यूरोप में अक्रॉस फैक्ट्रीज अचानक से परफॉर्मेंस सुधर गया, चाइना में मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई बहुत तेजी से 50 के आगे निकल गया। भारत में जीएसटी कलेक्शन जून में, यानी collection of May reflected in June, बहुत तेजी से बढ़ता हुआ दिखाई दिया। लेकिन इस सब के बाद फाइनली बढ़ते हुए इंफेक्शंस ने ठंडा पानी डाल दिया। तो देखो दोस्तों, 100 बातों की एक बात यह है कि वी यू डब्ल्यू एक्सटेंडेड एक ही चीज पे डिपेंड करता है, अगले 3 महीने में coronavirus की trajectory and whether we get a पक्का मेडिसिन और अ पक्का वैक्सीन और नॉट। अगर इन्फेक्शन इसी स्पीड से बढ़ते रहे, क्योंकि लोग खुद को सावधान नहीं, सावधानी नहीं ले रहे हैं, <clears throat> तो इकोनॉमी ठंडी रहेगी। ये बात उर्जित पटेल ने एक इंटरव्यू में और एक आर्टिकल में इंडियन एक्सप्रेस में 1.5 महीने पहले कह दी थी। उर्जित पटेल ने अपने को ऑथर के साथ एक बहुत अच्छा आर्टिकल लिखा था कि if India really wants its economy to rise like a V, we need to pump up the number of और rather increase the number of testing we are doing radically. अगर हमने बहुत तेजी से नंबर ऑफ टेस्ट नहीं बढ़ाए, कॉन्फिडेंस आना ही नहीं है किसी में और इकोनॉमी बहुत स्लो हो जाएगी। ये बात उर्जित पटेल बहुत समय पहले कह चुके हैं। तो अब स्थिति यह है कि कितना कोरोना होगा, क्या वैक्सीन आएगी या नहीं, किसी को नहीं पता वैक्सीन कब आएगी। अर्लीस्ट एस्टिमेट है जनवरी फरवरी 2021। अब उसके पहले आ जाए बहुत अच्छा है। दवाई तो किसी भी दिन आ सकती है, वी डोंट नो। दवाई बीमारियों को, बीमारों को दी जाती है, वैक्सीन हेल्दी लोगों को एडवांस में इम्यून सिस्टम बनाने के लिए दी जाती है। हमारा अगला सवाल नोट करेंगे प्यारे दोस्तों, what are the 3 critical factors determining the world economy's direction from here on. बहुत बहुत बुरी खबर जिस पे पहले एक बार हमने आपसे बात की थी। कुवैत ने एक अजीबो गरीब नया कानून बना दिया। कुवैत का कहना है कि भाई हमारी 38 लाख की आबादी में हम क्यों 43 लाख की कहीं 38 लाख हमने पढ़ा किसी दूसरे आर्टिकल में, 45 लाख पकड़ लेते हैं। उनका कहना यह है <clears throat> कि हमारी 45 लाख के आसपास की आबादी में, सोचिए पूरे कुवैत की आबादी केवल 45 लाख, उतने तो मेरे शहर में बैठे हुए लोग, उसमें से 30 लाख फॉरेनर्स हैं। हम किसी भी एक देश को 15% से ज़्यादा नहीं रखेंगे, भारत 15% से ज़्यादा नहीं हो सकता। तो इसका मतलब आज जितने 14.5 लाख भारतीय हैं, 8 लाख को वापस आना पड़ेगा। और अगर ये 8 लाख वापस आते हैं, इसके दो नुकसान होंगे। उनमें से कईयों को भारत में आज तो नौकरी मिलनी नहीं है। Situation of the job market किसी से छुपा नहीं है। Secondly, the remittances they would make in dollars every year will sharply reduce now. Bharat हर साल 80 अरब डॉलर से ज्यादा रेमिटेंसेस पाता है जो हमारे करंट अकाउंट के इनविजिबल्स में जाते हैं, जो हमें हमारे ट्रेड डेफिसिट को मैनेज करने में मदद करते हैं। That will sharply reduce this year. तो ये बहुत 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 खतरनाक खबर है। खतरनाक इसलिए है कि अगर कुवैत के देखा देखी बाकियों को अक्कल आ गई और उन्होंने कुछ ऐसा कर दिया तो उसके परिणाम तो बहुत ही दूरगामी हो जाएंगे फिर दोस्तों। तो कहीं ना कहीं हमारी डिप्लोमेसी को अब इसमें स्टेप अप करके इस तरह के कानून बनने से पहले ही अगर उनको डाइल्यूट करवाया जाए through mutual consensus and whatever ways that can be used in diplomatic ways, क्योंकि ये तो सीधे सीधे आई मीन एक तो humanitarian crisis of a very white collar type हो जाएगी, होना नहीं चाहिए। हमारा अगला सवाल नोट करें, what will be the various repercussions of the Kuwaiti expat quota bill. देखिए दुनिया में कैसे क्या हो रहा है। साथियों, PT's IAS Academy के बहुत ही प्यारे कोर्सेस हैं, हार्ड डिस्क ऑनलाइन दोनों में है, टीम से संपर्क करें, एब्सोल्युटली अप टू डेट। हमारा स्टूडेंट रिसोर्सेज सेंटर का सपोर्ट बहुत शानदार। अगर आप फुल कोर्स नहीं ले सकते हैं किसी भी कारण से, तो आप बेसिक, एनहांस, कॉम्प्रिहेंसिव मंथली या 6 मंथली बेसिस पे भी आ सकते हैं। बहुत प्यारे प्यारे ये ऑप्शंस हैं, आपको बहुत अच्छे लगेंगे। Go ahead with full confidence and enrol today. आज के हमारे एडिटोरियल्स में दोस्तों, India's ideological battle with China, Shyam Saran ji ने लिखा है, इसको जरूर पढ़ लीजिएगा पीडीएफ डाउनलोड करके। बहुत ही खूबसूरती से उन्होंने लिखा है कि भारत की विविधता और मल्टी एथनिक डेमोक्रेसी एक ऐसी ताकत है जो एशिया में किसी के पास नहीं है। चीन एक होमोजिनस ताकत के साथ हेजेमनी बनाते हुए चलना चाहता है। भारत को चीन के बराबर आने की होड़ में गलती से भी अपनी डाइवर्सिटी और मल्टी एथनिक डेमोक्रेसी को खराब नहीं होने देना चाहिए, वरना हमारी जो लास्टिंग सिविलाइजेशनल ताकत है वही खत्म हो जाएगी और वो तो फिर कभी भी रिकवर नहीं की जा सकती है। तो this is a very very interesting insight, इसको पढ़िएगा। एम गोविंदा राव 14 फाइनेंस कमीशन के मेंबर कहते हैं, भारत में जीएसटी सिस्टम पटरी से उतर गया है, स्टेट्स की हालत बहुत भयंकर खराब है, कंपनसेशन मिल नहीं रहा है, जल्दी से जल्दी सिस्टम को पटरी पे लाया जाए। दो काम करके, रेट्स घटाइए, स्लैब्स को रैशनलाइज कीजिए और जीएसटी पोर्टल की टेक्नोलॉजी को ठीक कीजिए। अगर नहीं तो तनाव बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएगा। प्यारे दोस्तों, आज के सेशन में इतना ही। कैसा लगा आपको सेशन हमें जरूर बताइए। PT education HQ YouTube channel की मेंबरशिप जरूर लीजिए, दो लेवल्स में है। आपका साथ, सहयोग, प्यार बना रहेगा। इसी तरह ये सीरीज अप टू 60 चलती रहेगी। नमस्कार, जय हिंद।